इस बात में कोई संदेह नहीं है कि आज के इस आदुनेक युग में हर तरफ साइन्स का ही बोल बाला है और इसके बतौलत ही पूरी दुनिया में ऐसे ऐसे इन्वेंशन्स हुए है जिससे हम बड़े से बड़े काम को भी मिनिटों में ही निप्टा डालते है लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दे कि इस धर्ती पर कुछ ऐसे जीव भी मौचूद है जिनोंने कुछ खास इन्वेंशन तो नहीं किया है लेकिन अपने कमाल की हुनर का कोई जवाब नहीं दो चलिए आज के हमारे इस बेहद ही दिल्चस्प वीडियो में हम आपको दस ऐसी क्रीचर से मिलवाते है जो अपने हैरत अंगेज हिदिन एबिलिटीज के दम पर बड़े से बड़े शिकारी जानवरों को भी चकमा दे डालते है वीडियो की शुरुवात करते है एक ऐसे जीव के साथ जो मरने की आक्टिंग करने में पूरी तरह से मास्टर होते है और इनके इस लाजवाब आक्टिंग को देखकर ऐसा जान पड़ता है कि जैसे मानो इन्होंने इस कला में पीएचडी की डिगरी हासल की हो जरा गौर से देखिये इस जीव को जिसे ओपोसम्स के नाम से जाना जाता है यतने बड़े फट्टू होता है कि इन्हें मरने से कुछ जादा ही डर लगता है यही कारण है कि इन्हें अपने उपर जैसे ही कोई खतरा महसूस होता है या अपने हिदिन अबिलिटी का परिच तरह टल जाता है तो ये कुछ इस तरह से फटाक से उठ खड़े होते हैं जैसे कुछ हुआ ही ना हो आस्ट्रीलिया में पाए जाने वाले ये पक्षी आकार के मामले में थोड़े बड़े होते हैं लेकिन दूसरे बर्ट्स की तुलना में टॉनी फ्रॉग माउथ को जो बात सबसे खास बनाती है वो है इनके रूप बदलने का यूनीक आर्ट जिसके दम पर ये अपने शिका किसी पेड के तने से बिलकुल मैच करता है यही कारण है कि जैसे ही इने शिकारियों की आने की भनक लगती है ये अपनी आखों को पूरी तरह से बंद करने के साथ साथ अपनी चोंच को उपर की और उठा लेते है इसके साथ ही अपने पंक और शरीर के रंग की मदद से इस creature को ही देख लीजिए जिने spider decorator crab के नाम से भी जाना जाता है और ये आम तोर पर America, Mexico, Brazil, Thailand, Indonesia, Malaysia और Philippines के coastal areas में पाए जाते है जिनका इस्तमाल बड़े पैमाने पर खाने के रूप में भी किया जाता है जिसके वज़र से इनके जान के उपर हमेशा खत्रा मंड़ाता रहता है यही कारण है कि कुदरत ने इने एक खास्तर की hidden ability से नवाजा है जिसके मदद से ये अपने रूप बदलने में पूरी तरह से export होते है दरसल डेकोरेटर क्राप को जैसे ही अपने उपर कोई खत्रा मैसूस होता है ये अपने वातावरन और माहोल के हिसाब से अपनी पहचा समुद्र की दुनिया में अपना बसेरा बनाने वाले लीफी सी ड्रागन वैसे तो दिखने में बेहदी अट्राक्टिव होते है लेकिन इन्हें पहली नजर में देखकर कोई भी धोखा खा जाएगा क्योंकि ये बिलकुल किसी सी ड्रागन की तरह दिखाई देते है आम तो और पर उस्ट्रेलिया की उत्तर और दक्षणी समुद्र तटो पर पाय जाने वाले लीफी सी ड्रागन आकार के मामले में काफी छोटे होते है लेकिन इन्हें माहोल की हिसाब से अपना रूप बदलने में महारत हासिल होती है इनके पूरे शरीर के उपर छोटे पेडों के पत्यों जैसे पंक मौझूद होते है जिसकी मदद से ये खुद को ओशन सर्फेस में मौझूद सी प्लांस और एल्गी के बीच बड़ी ही आसानी से छुपा लेते है तो वही इनके रंग बिरंगे शरीर और पत्तों जैसे पंक की वजह से शिकारी भी इने पहचानने में गच्चा खा जाते हैं हाला कि लगातार बढ़ते पॉल्यूशन की वजह से इनकी आबादी में दिन प्रती दिन काफी गिरावट देखने को मिलती है यही कारण है कि आज की तारीक में जीफ पूरी तरह से एक्स्टिंशन के कगार पर जहां पहुंचे है आम तोर पर खारे पानी में अपना बसेरा बनाना पसंद करने वाले मिमिक ओक्टोपस जहां एक और अपना रूप बदलने में पूरी तरह से एक्सपर्ट होते है तो वही दूसरी और इनका दिमाग काफी शार्प होता है यही कारण है कि कैमोफलाज की अनोखी कलाकारी के दम पर यह अपने शिकार को निशाना बनाने के साथ साथ शिकारियों की नज़र से खुद को बचाने में पूरी तरह से माहिर होते है इसके साथ ही अपने बेहद शार्प दिमाग की मदद से ये दूसरे जानवरों के behavior को पूरी तरह से copy कर लेते हैं और उनके जैसा ही वरताफ करने लगते हैं जिसकी वजह से इनके शिकारी इन्हें पहचानने में पूरी तरह से चकमा खा जाते हैं लुक्स के मामले में बेहद ही क्यूट से दिखने वाली आर्क्टिक फॉक्स को आम तोर पर पोलर फॉक्स के नाम से भी जाना जाता है आगार में छोटी ये आर्क्टिक फॉक्स आम तोर पर नदर्न हेमिस्फियर के आर्क्टिक टुन्रा एरियाज में पाई जाती है जहां य इक और इन्हें भयानक ठंड से बचाने में मदद करते हैं तो वही दूसरी और कैमोफलाज प्राक्टिस करने में भी काफी मददगार साबित होते हैं ऐसे में चार और पहले बर्फ की सफेद चादर में जब ये आर्क्टिक फॉक्स अपने सफेद फर के साथ पूरी तरह से कटल फिश चलिए इस वीडियो में अब हम बात करते हैं कटल फिश की जो दूसरे कई क्रीचर्स के तरह ही जबरदस्थ हिरेनेबिलिटी की मालकिन होती है जिनकी बॉड़ी में एक ऐसी खासियत होती है कि जिसकी वजह से किसी भी शिकारी जीफ को बड़ी ही आसानी से अपने बॉड़ी के कलर और पैटर्न को बदल लेती है या यू कहे कि अपने आसपास के किसी भी चीज में खुद को पूरी तरह से ब्लेंड कर लेती है फिर चाहे वो समुद्री पौधे हो या फिर समुद्र की सत है यही वजह है कि अपने इस अनूठे फीचर के दम पर य आमर की स्पाइडर आकार के मामले में दूसरी मकडियों से काफी बड़ी होती है इतना ही नहीं यह स्पाइडर कैमुफलाज यानी की अपना रूप बदलने के अदबुत एबिलिटी के लिए पूरी दुनिया भर में जानी जाती है दरसल रैप अराउंड स्पाइडर की ब इन्हें पहचान पाना काफी मुश्किल भरा काम हो जाता है जिसकी वज़े से शिकारियों के लिए इन्हें ढूंड पाना घास के धेर में किसी सुई को ढूंडने के बराबर ही हो जाता है मरीन वर्ल में अपना आशियाना बनाने वाली रीफ स्टोन फिश बेहद ही जहरीली मचलियों में से एक मानी जाती है इसके साथ ही अपना रूप बदलने के मामले में ये सुपर एक्सपोर्ट होती है जिसकी मदद से ये ना सिर्फ खुद को पूरी तरह से अपने आसपास नहीं बलकि कोई पत्थर का टुकडा मात्र है जिसकी वज़े से शिकारी भी इने ढूंडने में पूरी तरह से नाकाम साबित हो जाते है अब जरा एक नज़र इस डेड़ लीफ मैंटिस के उपर भी डाल लीजिए जिसे देखकर किसी भी इंसान के लिए ये तै कर पाना का कोई जीता जाकता जीव है या फिर कोई सूखा हुआ पत्ता आम तोर पर थाइलिंड मलेशिया और इंडोनेशिया जैसे देशों में पाए जाने वाले ये जीव आकार के मामले में काफी छोटे होते हैं लेकिन इसके बावजूद भी इनके अंदर कैमोफलाज करने की एक अनोखी काबिलेत मौजूद होती है यही कारण है कि किसी भी खत्रे का एसास होते ही या अपने रूप बदलने की अनोखी कला की मदद से खुद को जमीन के उपर गिरा लेते हैं और अपने सारे पेरों को अंदर की तरफ मोड लेते हैं जिसके बाद ये डेड लीफ मैंटि इस बिलकुल इसी पोजिशन में काफी देर तक इसी सूखे हुए पत्ते की तरह चुप चाप पड़े रहते हैं जबकि इन्हें ऐसी हालत में देखकर इगल जैसा शिकारी भी इस बात को समझने में दोखा खा जाता है कि ये कोई जीव है या फिर कोई सूखा हुआ पत्ता साथ ही इस वीडियो को लाइक कर दे और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंद कर दे इसके साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूले ताकि हमारे लेटेस वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक तुरंद पहुंच जाए